नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप सही होंगे। learning time with Harish में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं कक्षा दस की हिंदी की worksheet नंबर 70 और डेट है 21 दिसंबर 2020। ठीक है बेटा, और इसका उपविषय है kritika की जो किताब है उसका पार्ट थर्ड है साना साना हाथ जोड़ी। ये उसकी पहली worksheet है बेटा, ठीक है। और साना साना हाथ जोड़ी का मतलब यहाँ एक प्रार्थना से है। आइए देखते हैं इस worksheet में क्या कहा गया है, ठीक है बेटा। बच्चों आज हम नए पाठ की शुरुआत करते हैं। इस पाठ का नाम है साना साना हाथ जोड़ी, यानी ये kritika का लास्ट पार्ट है जो सीबीएसई के अकॉर्डिंग आपके एग्जाम में आएगा। यह पाठ एक साहित्यिक विधा प्रकार, साहित्य की विधा है, जैसे कहानी, ठीक है, लेखन कहानी होगी, ठीक है, और निबंध हो गया, ये साहित्य की विधा है। उसी तरह से यात्रा वृत्तांत है, ये भी साहित्य, साहित्य की विधा है, ठीक है बेटा। किसी स्थान की यात्रा करना, यात्रा के दौरान पहुंचने का साधन, उस स्थान की भौगोलिक स्थिति, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक परिवेश का साहित्यिक रूप में वर्णन करना यात्रा वृत्तांत कहलाता है। यानी जब भी आपको यात्रा करते हैं तो वहाँ की जो स्थिति है, भौगोलिक है, वहाँ के लोग कैसे हैं, वहाँ की संस्कृति कैसे है, ये सब का वर्णन करना यात्रा वृत्तांत कहलाता है, ठीक है। आइए आगे देखते क्या होता है। आप भी कई स्थानों की यात्रा करते होंगे और वहाँ की स्थितियों से परिचित होंगे। अगर आप उसे लिखे तो यह वह यात्रा वृत्तांत कहलाएगा। यानी आप कहीं घूमने जाते हैं और उसके बारे में आप कैसे पहुँचे उस जगह पे, क्या खाया क्या पिया, कैसे लोग देखे, इन सबका वर्णन करेंगे तो ये भी आपका यात्रा वृत्तांत कहलाएगा, ठीक है बेटा। इस पाठ में लेखिका मधु कांकरिया ने पूर्वोत्तर भारत के एक सुंदर प्राकृतिक राज्य सिक्किम की यात्रा की है। यानी जो लेखिका है मधु कांकरिया, उसने सिक्किम की यात्रा की है और सिक्किम के ही बारे में बताएगी और वहाँ की भौगोलिक स्थिति, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक परिवेश का सुंदर वर्णन किया है। आइए अब हम पाठ को जानते हैं। यानी इस पाठ में लेखिका ने सिक्किम की यात्रा की है और सिक्किम के बारे में बताया गया है। देखते हैं क्या कहा है लेखिका ने। मैंने हैरान होकर देखा जैसे उल्टा पड़ा था और सारे तारे बिखर कर नीचे टिमटिमा रहे थे। यानी वो रात के समय या शाम के समय पहुंची होगी लेखिका। ढलान बीपी तराई पर सितारों के गुच्छे रोशनी की एक झालर सी ब, सी बना क्या था। वह रात में जगमगाता गंगटोक शहर का इतिहास और वर्तमान के संधि स्थल पर खड़ा मेहनत कर कर एक ऐसा शहर है जिसका सब कुछ सुंदर है। यानी सिक्किम की जो राजधानी गंगटोक है वहाँ पहुंची है लेखिका।
सुबह शाम रात रहस्यमय सितारों भरी रात में सम्मोहन जगा रही थी, यानी जादू सा लग रहा था। जादू भरे क्षणों में मेरा सब कुछ स्थगित था, अर्थहीन था। मैं, मेरी चेतना, मेरे आसपास, मेरे भीतर बाहर सिर्फ शून्य था। यानी जो लेखिका थी सुंदरता को देखकर बहुत ही मंत्रमुग्ध हो गई। अतीन्द्रियता में डूबी रोशनी की वह जादुई झालर, ठीक है, तारों की जो रोशनी थी, जो तारे टिमटिमा से रहे थे और जो मतलब जो लाइटें थी, उससे लग रहा था कि जो आसमान है वो धरती पर आ गया है। ठीक है बेटा। धीरे धीरे एक उदास उस शून्य से फूटने लगा, यानी अब उदास मतलब जो रात का वक्त था वो धीरे धीरे सुबह होने लगी। एक प्रार्थना होठों को छूने लगी, साना साना हाथ जोड़ी गर्धऊ प्रार्थना। ये प्रार्थना का नाम है बेटा सिक्किम के लोगों की, साना साना हाथ जोड़ी गर्धऊ। ठीक है। हमारो जीवन तिमरो कोसली, अब ये प्रार्थना का नाम है, ये सिक्किम सिक्किम की लैंग्वेज है। अब इसका अर्थ क्या दिया हुआ है, छोटे छोटे हाथ जोड़कर प्रार्थना कर रही हूँ कि मेरा सारा जीवन अच्छाइयों को समर्पित हो। हमारा मीन्स मेरा। आज सुबह की प्रार्थना के बोल मैंने एक नेपाली युवती से सीखे थे, यानी जो लेखिका है उस वहाँ उसकी एक नेपाली युवती थी, उसे ये प्रार्थना सीखी थी। तो ये ये आपका गद्यांश था। अब इसके कुछ प्रश्न नीचे दिए गए हैं, जानने की कोशिश करते हैं इनका उत्तर क्या होगा। इन प्रश्नों को मैंने पहले ही इनकी पीडीएफ जो इनका पे नोट है उसमें बना रखे हैं। चलिए देखते हैं प्रश्न और उनके उत्तर जानने की कोशिश करते हैं। तो बेटा एक class 10 हिंदी वर्कशीट के प्रश्न उत्तर हैं। तो पहला प्रश्न है, यात्रा वृत्तांत किसे कहा गया है और इसमें किस बात का वर्णन किया जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया था किसी स्थान की यात्रा के दौरान किए गए अनुभवों को लिखना या वर्णन करना यात्रा वृत्तांत कहलाता है। इसमें वहाँ की भौगोलिक स्थिति, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक परिवेश का वर्णन किया जाता है। तो worksheet का ये प्रश्न नंबर एक का उत्तर था। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर दो क्या कहता है। लेखिका कहाँ गई थी, वह स्थान भारत में कहाँ स्थित है। तो बताया था मैंने आपको, फिर भी बता देता हूँ। लेखिका सिक्किम गई थी, यह स्थान पूर्वोत्तर भारत में स्थित है। ठीक है बेटा। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। रात में जगमगाता गंगटोक शहर कैसा दिखाई दिख रहा था, वहाँ की सुंदरता का वर्णन लेखिका ने किन शब्दों में किया है। तो उसका उत्तर क्या होगा, रात में जगमगाता गंगटोक शहर ऐसा लग रहा था जैसे आसमान उल्टा हो गया हो और धरती पर तारे टिमटिमा रहे हो। सब कुछ बेहद सुंदर लग रहा था, मानो जैसे जादू हो गया हो। तो ये प्रश्न नंबर तीन का उत्तर है। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर चार क्या कहता है, नेपाली लोग क्या प्रार्थना करते हैं और कैसे। नेपाली लोग साना साना हाथ जोड़ी गर्धऊ नामक प्रार्थना करते हैं। ठीक है बेटा, ये प्रार्थना का नाम है। यह प्रार्थना सुबह के समय की जाती है।
प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं, नेपाली युवती से लेखिका ने क्या सीखा? तो नेपाली युवती से लेखिका ने प्रार्थना सीखी। तो ये प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर है। ठीक है बेटा, तो इस तरह से ये worksheet का सोल्यूशन और worksheet मैंने आपको समझा दी है। अगर किसी बच्चों को कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट भी कर सकता है। और बेटा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि जो दूसरे बच्चे हैं उनका भी भला हो जाए। धन्यवाद बेटा।